Hello friends, मैं हूँ रोशनी और आप देख रहे हैं RS Education Channel Friends, MS Word की Classes में आपका Welcome है Friends, MS Word की हमने 3 Classes cover कर ली है तो आपने यदि वीडियो नहीं रेखा तो link description पर है तो आप वहाँ से चेक आउट कर सकते हैं MS Word की 1st Class पर हमने MS Word का Basic cover किया था Second Class पर हमने जाना था कि clipboard group और font group क्या होता है और ऐसे ही हमने 3rd Class पर paragraph group के वारे में जाना है तो Friends, हम आज की हमारी 4th Class है MS Word की तो MS Word के home tab पर आज हम जानेंगे कि editing group क्या होता है यदि आप beginner हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत जादा helpful होने वाली है और आप यदि कोई भी competition exam की तयारी करते हैं तो उस पर भी इससे related बहुत सारी question आते हैं तो आपके लिए भी ये वीडियो बहुत जादा useful होने वाली है और यदि आप office में work कर रहे हैं और आपके starting है अभी office work तो आपके लिए भी ये वीडियो बहुत जादा important होने वाली है तो friends वीडियो को जादा लंबी ना खीशते हैं हम आज का वीडियो start करते हैं और जानते हैं कि MS Word के home tab के अंदर editing group पर क्या-क्या options होते हैं और हम इने कैसे-कैसे use करते हैं तो चलिए friends हम वीडियो को start करते हैं So guys home tab के अंदर last group होता है editing group और आज हम इसी के वारे में cover करने वाले हैं मैंने आपको पहले भी बता दी थी वीडियो के starting में ही तो friends इस पर find का option रहता है replace का option रहता है और select का option रहता है find का मतलब होता है कि हमें document जैसे आपने बहुत सारे document बना लिये हैं उस पर 50 या 100-500 pages हैं तो आपको उसमें कोई word धूलना है तो आप इसका use कर सकते हैं और replace का मतलब होता कि उस word को change करना आपने 100-200 document बनाये थे तो उस पर कोई word गलत हो गया है या spelling mistake हो गई है या आपको उस word को change करना है तो आप replace option का use कर सकते हैं अगर हम इने open करके देखते हैं तो एक window open हो जाती है तो यहाँ पर आपको find, replace और go to के option मिल जाते हैं तो आप replace को भी open करेंगे तो भी आपको find, replace और go to के option मिल जाएंगे बट आप जब find करेंगे तो आप find की window open करें और replace करेंगे तो replace वाली window तो चलिए friends हम find करके देख लेते हैं जैसे हम यहाँ दा को find कर लेते हैं यहाँ आपको click करना है नई तो आपको अपने keyboard से control plus F पी करेंगे तो भी आपको यह window open हो जाएगी तो आप यहाँ पर जो word आपको find करना है आप यहाँ पर लिख दें तो आप यहाँ पर find in के option पर man document कर दें तो आप देखेंगे जितने भी दा है तो वो सारे find हो गए है पट फ्रेंड यहाँ पर जो other है और there है यह वाले दा भी find हो रहे है तो इसके लिख लिख आपको यहाँ पर more के option पर जाना है और find hold world only पर click कर देना है तो आप यहाँ find in के option पर जाकर man document पर click कर दें तो अब आप देखेंगे कि जो दा है तो वो ही वस find होंगे there और other वाले जो सब दिते वो find नहीं होंगे ऐसे इस पर आपको एक option और मिल जाता है match case का प्रंट जैसे कि हमें यहाँ पर कोई भी word आपके document में लिखा है और आप उसे उसके 3-4 word ही लिखेंगे तो भी आपको वो word select हो जाएंगे जैसे यहाँ पर picture लिखी है तो हम P, I, C वस कर लेते हैं और देखते हैं क्या होता है आप यहाँ पर more के option पर जाके यहाँ select कर दें match case में then main document पर click कर दें यह word को match कर देता है कि pick कहां कहां पर लिखी है ठीक है उसके बाद option जाता है replace का अब हम replace करके देख लेते हैं हम इस दा को then में replace करते हैं आप replace के option पर click करें जो document पर लिखा है उसी word को आप यहाँ type कर दें then replace के option पर click करना है और यहाँ पर आप दा को जिस word से convert करना चाहते हैं तो आप उसे यहाँ पर type कर दें जैसे हम then पर convert कर लेते हैं दा को then आपको यदि एक-एक word करके आपको replace करना है तो आप find next पर कर देना आप find next करते जाएंगे तो वो एक-एक word replace होते जाएगा पर इस पर भी बहुत ज़्यादा time लगता है तो आप replace all कर देना और यदि आपको कहीं के word बस याने पहले paragraph आपके word बस change करना है और second paragraph आपके change नहीं करना है तो आप find next के option के use कर सकते हैं और आपको पूरे document पर पूरे word को replace करना है तो आप replace all पर click कर दें ये option बता रहे कि यहाँ पर 11 word है जो दा से देन पर replace हो जाएंगे आप यहाँ ok पर click कर दें तो आप यहाँ देखेंगे कि जो दा थे वो देन पर so friends अब हम go to के option के use कर लेते हैं हम देखते हैं कि इसका use कैसे किया जाता हो किस situation में हम इसका use कर सकते हैं so guys आपके पास 50 या 100 pages है तो आप जैसे आपकी second page या 5 page पर तो आप वहाँ पर जानना चाहते हैं तो आप simply यहाँ से 5 type करेंगे तो आप 5 page नमर पर पहुँच जाएंगे जैसे यहाँ पर हमारे 3 pages हैं तो हम 2 pages पर जाना चाहते हैं तो यहाँ पर 2 type कर दें then enter पर click कर दें या फिर आप go to के option पर भी click कर सकते हैं तो आप second page पर पहुँच जाएंगे और भी यहाँ पर हमें option मिल जाते हैं bookmark का line का section comment तो अब हम line के option का use करके देख लेते हैं जैसे हमें 10th नमर की line पर जाना है तो आप यहाँ 10 type कर दें then enter पर enter कर दें नई तो आप यहाँ go to के option पर भी click कर दें आप यहाँ पर इसे count करके भी देख सकते हैं आप यहाँ पर जो आपने नाम type किया था या save किया था उसी नाम को आप यहाँ पर लिखेंगे then enter या go to पर click कर देंगे तो आप उस bookmark पर पहुंचाएंगे या उस page पर पहुंचाएंगे जिस पर आपने bookmark बनाया था प्रंट जैसे आपने English के word को find and replace किया है वैसे आप Hindi के word को भी find and replace कर सकते हैं जैसे हम यहाँ पर एक word को find and replace कर लेते हैं जैसे हम typing करते हैं तो अपने keyboard से d key को press करेंगे तो का बनता है और k key को press करेंगे तो आखी मातरा लगती उसमें तो हमको भी यहाँ same ऐसे ही लिखना है डी और के अब हम find next पर करेंगे तो एक एक करके find होंगी यहाँ पर आप man document पर click कर दीजित आप यह देखेंगे कि जितने भी का थे वह पूरे find हो गये ठीक है आप इसी तरह से replace भी कर सकते हैं जैसे आप typing करते हैं जिनकी इसे जोन से वर्ड आते हैं आप उन्हीं को वहाँ पर type करते हैं so friends next वीडियो पर हम insert group के बारे में पढ़ेंगे friends find replace में जो भी आपको confusion होगा तो आप comment section पर पूछ सकते हैं I hope friends कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like करें और यदि आपको वीडियो अच्छा नहीं लगा हो तो dislike भी कर सकते हैं friends हम अपने चैनल पर ऐसे ही वीडियो लाते रहते हैं computer से related तो आप यदि computer पर इंट्रेस्ट लगते हैं या नई नई चीज़े सीखना चाहते हैं computer पर तो आप हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए और bell के icon को भी प्रेस कर दीजिए MS words से related आपके mind पर जो भी question है तो आप comment section पर comment करके पूछ सकते हैं अब हम मिलते हैं हमारे next topic पर तब तक के लिए take care and bye bye thanks for watching